divya pahuja की हत्या को पांच दिन बीत जाने के बाद भी गुरुग्राम पुलिस divya pahuja के शव को बरामद नहीं कर सकी है। इसके पीछे की कहानी और खौफनाक है और, और परेशान कर देने वाली है। क्या कुछ वो कहानी है? इस पूरे मामले पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए मृतका divya pahuja के परिजन हैं, इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि इन्हें कब ये पता लगा और कब कैसे ये शक हुआ कि दिव्या की हत्या हो चुकी है। क्या कुछ कहेंगे? दो तारीख की सुबह दिव्या अभिजीत सिंह के साथ, बलराज गिल के साथ गुरुग्राम के सिटी पॉइंट होटल में पहुंची थी। आपकी कब आखिरी बार बातचीत हुई दिव्या के साथ?
अ, मैं दिव्या को कांटेक्ट कर रही थी, अ, तो मेरी उससे लास्ट बात जो है वो बारह बजे हुई थी। बारह बजे के बाद उसका कुछ रिप्लाई वगैरह कुछ भी नहीं आया था। तब हमें जब हमने उसको एक से पाँच बजे के बीच में कांटेक्ट करने का ट्राई किया, जब उसका कुछ रिप्लाई नहीं आया तब हमें थोड़ा डाउट हुआ, क्योंकि लास्ट उसने मुझे यही बताया था कि वो अभिजीत से मिलने जा रही है।
हम्म।
तो और उसकी और मेरी एक तारीख को दो बजे मैंने उसको हुड्डा मेट्रो स्टेशन छोड़ा था और लास्ट मैंने उसी को मतलब तभी उसको देखा था और मेरी उससे लास्ट बात दो तारीख को बारह बजे हुई थी दोपहर में।
कब गई थी अभिजीत से मिलने? हम्म। हम्म। उसके बाद कब उसका नंबर स्विच ऑफ हुआ? कैसे आपको ये शक हुआ कि divya pahuja मिसिंग है? क्यों आप इतनी परेशान हो गई थी कि आपको लगने लगा था कि कुछ हो गया?
अ, दिव्या अपने फ़ोन से कभी भी दूर नहीं रहती है, तो जब हमारे पास पिछले छः सात घंटे से उसका कुछ रिवर्ट नहीं आया तो हमें थोड़ा डाउट हुआ कि कुछ हो गया है उसको। उसके बाद उसकी और मेरी लोकेशन जो है वो शेयर रहती है, तो उसका जब मैंने उसको ट्रैक करते करते जब मैंने देखा तो लास्ट उसकी लोकेशन जो है वो एम्स की आ रही थी।
हम्म। हम्म।
जब मैं वहाँ पहुँची तो एम्स पे मुझे दिव्या का एक फ़ोन मिला, वहाँ एक फ़ोन मिला और मेरी मतलब उसके पास दो फ़ोन है, तो दो साउथ एक्स में अभिजीत का घर है, J twenty one second floor पे, और वहीं मैं बलराज से भी मिली थी और वहीं पर ही मिनी कूपर गाड़ी भी खड़ी हुई थी।
हम्म। एम्स में कहाँ? हम्म। ये कितने बजे की घटना है?
ये साढ़े नौ बजे की रात के।
अच्छा, जब, जब दिव्या का फोन स्विच ऑफ हुआ तब आपने किसको पहला कॉल किया और उसकी तरफ से क्या कुछ आपको जानकारी दी गई थी दिव्या के बारे में?
मेरा कॉल, मैं अभिजीत के होटल पहुंची करीब साढ़े सात बजे के अराउंड, तो मैंने वहाँ से, वहाँ पे एक बंदा था चश्मे वाला, मैंने उसको बोला कि अभिजीत इस होटल का ओनर है, मुझे उसका नंबर चाहिए।
हम्म।
तो उसने बोला मेरे पास उसका नंबर नहीं है, लेकिन मेरे पास एक लड़का है रवि, मैं उससे आपकी बात करा देता हूँ, उसके पास अभिजीत का नंबर होगा। मैंने रवि से उसी के फ़ोन से बात करी, उसने मुझे उसका नंबर दिया अभिजीत का। मैंने अभिजीत को फ़ोन किया अपने फ़ोन से और मैंने अभिजीत को बोला कि दिव्या की लोकेशन तेरे घर की आ रही है, वो कहाँ पर है। जब मैंने उसके ऊपर थोड़ा सा चीखी चिल्लाई तो वो उसने मेरे को बोला कि वो मेरे साथ सुबह यहाँ पे साढ़े ग्यारह बजे मैंने उसको गुड़गांव छोड़ दिया था।
हम्म। हम्म।
तो हम मैं खुद परेशान हूँ, मैं खुद डाउट में हूँ वो कहाँ पर चली गई है, इसी वजह से। और अगर आप अभी आधे घंटे पहले आते तो मैं आपको यहीं होटल में ही मिलता, अभी तो मैं यहाँ नहीं हूँ, मैं चला गया हूँ।
हम्म।
तो उसके बाद मैंने उसको बोला कि मैं पुलिस की हेल्प लूँगी और तेरे मतलब क्योंकि उसकी लोकेशन जो है बार बार दिल्ली की ही आ रही है, तो तू मुझे अभी भी बता दे सच क्या है। पर उसने मुझे कुछ नहीं बताया, उसने मेरे को यही बोला कि मैं सुबह उसको यहाँ पे गुड़गांव छोड़ चुका हूँ और उसके आगे मुझे नहीं पता वो कहाँ पर गई है।
हम्म। कब आप दिल्ली पहुंचे?
मैं साढ़े नौ करीब साढ़े नौ बजे मैं दिल्ली पहुंची, मेरे पास जो दिव्या की लोकेशन थी।
हम्म।
उसके बाद वहाँ पहुँचने के बाद मैंने लोगों से पूछा, क्योंकि मुझे उसके घर का नहीं पता था। मैंने लोगों से पूछताछ करी तो लोगों ने मेरे को मना करा बताने के लिए कि मतलब वो डर रहे थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसके बाद वहाँ पे एक दुकान वाले थे, उनसे मैंने पूछा तो उन्होंने मेरे को बोला कि आप दस कदम पे जाकर रुक जाइएगा, मैं वहीं पर आऊँगा।
हम्म। हम्म।
वहीं पर उसने दस कदम पे आके बोला कि एक आदमी है वो जे ट्वेंटी वन में रहता है सेकंड फ्लोर पे, लेकिन हमारा नाम मत लेना, वो हमें जान से मार देगा।
हम्म।
फिर हम जे ट्वेंटी वन पहुँची, जब मैं जे ट्वेंटी वन के बाहर एक स्विगी वाला बंदा खड़ा हुआ था, तो मैंने आधा घंटा कंटिन्यूसली गेट खड़काया, वो नहीं निकला।
हम्म। हम्म।
उसके बाद जे गेट खोला, गेट खोलने के बाद बलराज था वहाँ पर, एक बंदे से वो बलराज निकल कर आया।
हम्म। आपको कैसे पता लगा कि वो बलराज है?
जब लोग, क्योंकि मेरे को अभिजीत ने नंबर दिया था उसका, जब मैं अभिजीत से बात कर रही थी तो अभिजीत ने मेरे को गुस्से में बोला कि अगर आपको मेरे ऊपर ट्रस्ट नहीं हो रहा है तो मैं आपको जो मेरा दोस्त मेरे साथ आया था सुबह दिव्या और मेरे को छोड़ने यहाँ पे, तो मैं उसका नंबर दे देता हूँ, आप उससे बात कर लेना।
हम्म। हम्म।
उससे मुझे पता था वो बलराज है, और उसके हाउस कीपिंग वाले ने भी मुझे बताया था कि बलराज अंदर बैठा है, और बलराज ने ही मेरे को दिव्या का फ़ोन हैंड ओवर किया था।
हम्म। कहाँ पे था दिव्या का फोन जब आपको उसने हैंड ओवर किया, और बलराज का क्या कुछ व्यवहार था आप प्रति, आपके प्रति और दिव्या के प्रति?
बलराज मेरे को कंसर्न दिखा रहा था बार बार।
हम्म।
बलराज मुझे यही बोल रहा था कि मतलब हम मैं खुद परेशान हूँ।
हम्म।
उसने मेरे को अपने कॉल लॉग भी दिखाया जिसमें उसने एक दिव्या को टू थर्टी फ़ोन कर रखा था और एक पाँच बजे फ़ोन कर रखा था।
हम्म।
उसने बोला कि मैं खुद उसको फ़ोन कर रहा हूँ, वो फ़ोन नहीं उठा रही है, मैं खुद बहुत परेशान हूँ।
हम्म।
और एक फ़ोन वो यहीं भूल गई थी मेरे पास इस घर के अंदर, मैंने उसको चार्ज पर भी लगाया है।
हम्म।
और तो मैंने उसको ये भी बोला कि अगर आपने चार्ज पे लगाया है, जब आपको दिख रहा है उस पर इतने फ़ोन आ रहे हैं, तो आपने फ़ोन उठाकर बोला क्यों नहीं किसी को कि वो अपना फ़ोन यहाँ भूल गई है।
हम्म।
तो उसने बोला मैं ऐसे फ़ोन नहीं उठा सकता।
हम्म।
लेकिन एक डाउट की बात ये भी थी कि जब उसने जिस कमरे से उसने मुझे फ़ोन दिया, जो इसमें दिव्या का फ़ोन था, वो फ़ोन उसने एक कमरे में बंद कर रखा था और उसके ऊपर बहुत मोटा ताला लगा हुआ था। उसने वो ताला खोल कर ही मुझे फ़ोन दिया था।
डाउट पर डाउट हो रहा था आपको।
हाँ जी।
फिर आपने क्या किया, गुड़गांव कैसे पहुंची?
फिर मैं गुड़गांव आई, मेरे पास उसकी लोकेशन थी दूसरे फ़ोन की, जो आईफोन है उसका, उसकी लोकेशन थी।
हम्म।
वो एक अभिजीत के होटल से दो तीन मिनट की दूरी पर ही ख़त्म हो रही थी।
हम्म।
तो मुझे वहाँ पे थोड़ा डाउट हुआ, मैं अभिजीत के होटल पे फिर से पहुँची तो वहाँ पे लाइट्स ऑफ थी, ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर की।
कितने बजे के करीब ये वक्त रहा होगा?
ये दस साढ़े दस बजे के अराउंड होगा। तो वहाँ पे मैं पहुँची तो लाइट्स बंद थी, बिल्कुल कोई भी नहीं था।
हम्म। हम्म।
तो मैंने उसके रिसेप्शन पे जो नंबर है उस पर फ़ोन किया। मैंने उसको बोला तो अनूप ने फ़ोन उठाया, जिसके लिए, जिसके अगेंस्ट अभी पुलिस बोल भी रही है। वो अनूप सामने वाले होटल में था।
हम्म। हम्म।
अनूप ने मेरे को बोला, तो मैंने उसे फ़ोन किया, मैंने कहा मुझे रूम चाहिए तो आप रिसेप्शन पर आ जाइए।
हम्म।
तो वो नहीं आया, उसने कहा इस होटल में रूम नहीं मिलेगा, आप सामने वाले होटल में आ जाओ।
हम्म।
वो सामने वाले होटल में गई तो अनूप वहाँ पे बैठ के ड्रिंक कर रहा था।
हम्म।
वहाँ पे ड्रिंक करने के बाद मैंने उससे बोला कि मुझे सीसीटीवी देखना है, तो सीसीटीवी उसने मुझे बोला कि जब तक मेरा मालिक नहीं बोलेगा मैं नहीं दिखाऊंगा।
हम्म।
उसके बाद ये होने के बाद मैं उसको, मैंने अभिजीत को फ़ोन किया। अभिजीत ने मेरे को बोला,
अच्छा, अभिजीत तब तब तक आपके लगातार फोन उठाता रहा।
हाँ, अभिजीत ने बल्कि मेरे को वापस फ़ोन भी करा और ये बोला कि कोई luck there is any chance कि जो जिससे वो मतलब मिल गई। तो मैंने उसको बोला नहीं, अभी ऐसा कुछ पता नहीं लग पाया है। वो वो और बलराज कंटिन्यूसली मुझे कंसर्न दिखा रहे थे एज if उन्होंने कुछ करा ही ना हो।
हम्म। हम्म।
फिर मैं वापस उसके होटल पहुंची तो वो निकला अंदर से, उसने मुझे बिठाया, उसने मेरे को बोला कि मैं खुद बहुत परेशान हूँ। वो बार बार अपना दांत छेड़ रहा था, वो बोल रहा था मेरा डेंटल अपॉइंटमेंट है।
हम्म। हम्म।
उसके बाद भी मैं यहाँ हूँ क्योंकि मेरे को खुद डाउट हो रहा है कि वो कैसे, मतलब वो कैसे कही जा सकती है।
जब आपसे बातचीत कर रहा था, क्या कुछ डर था उसके बिहेवियर में या फिर कुछ चेंजिंग आपने नजर कुछ नजर आई हो?
नहीं, वो थोड़ा नर्वस लग रहा था, बट मुझे ऐसा लगा कि आई, क्योंकि मैंने उससे पहले कभी बात नहीं करी थी, तो मुझे लगा ऐसे ही टाइप का पर्सन होगा, क्योंकि कुछ लोगों को ऐसे प्रॉब्लम रहती है तो वो ऐसे ही रहते हैं, तो मुझे एज सच कुछ डाउट नहीं हुआ।
हम्म। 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 हम्म।
फिर नहीं, नहीं,
सीसीटीवी फुटेज आपको नहीं दिखाया गया, ना अभिजीत की तरफ से और ना ही जिन्होंने लीज पर होटल लिया है उनकी तरफ से।
नहीं, नहीं, उन्होंने बोला कि सिर्फ लाइव लोकेशन, वो लाइव चलती है, इसमें रिकॉर्डिंग कुछ नहीं होती है।
हम्म। हम्म।
फिर मैंने उसको वापस से बोला कि ठीक है, जैसे ही मैं अपनी गाड़ी में बैठी, अभिजीत एकदम नशे की हालत में बाहर निकला, मेरी गाड़ी से टकराया, उसने मेरे को इशारा करा शीशा नीचे करने का, मैंने थोड़ा सा शीशा नीचे करा तो उसने मेरे को उसका आधार कार्ड और पैन कार्ड हैंड ओवर किया।
हम्म। हत्यारोपी ने आपको दिया ये आधार कार्ड।
हाँ जी।
हम्म। तो आपने पूछा नहीं कि आप हम्म।
और मैंने मैंने जब उससे पूछा कि ये तेरे पास कैसे आया, तो उसने मेरे को बोला कि वो भूल गई थी।
हम्म।
मुझे तब और डाउट हुआ, तब मैं उस पर फिर चीखी, मैंने कहा वो ऐसा हो ही नहीं सकता कि वो अपना सामान तेरे पास छोड़ कर जाए, वो ऐसे टाइप की लड़की है ही नहीं।
हम्म।
तो उसने मेरे को फिर से वो मेरे पे चिल्लाया और उसने मुझे बोला कि अब मेरी प्रॉपर्टी पे खड़े होकर मेरे पे डाउट कर रहे हो, यहाँ से बाहर निकाल दूंगा।
हाँ। अच्छा, इसके डाउट पर डाउट के बाद एक सबसे बड़ा जो जरिया बचता है वो है गुड़गांव पुलिस। कोई भी कहीं की भी पुलिस, सेवा सुरक्षा और सहयोग का नारा गुड़गांव पुलिस देती है। क्या आपको सेवा सुरक्षा सहयोग मिली? उसके बाद आप जब पुलिस स्टेशन पहुंची, कौन से पुलिस स्टेशन में पहुंची और उनका बिहेवियर कैसा था?
मैं न्यू कॉलोनी पुलिस स्टेशन पहुंची। न्यू कॉलोनी जब मैंने उसको बोला कि दिखा दे, उसने मुझे नहीं दिखाया। मेरे को और डाउट हुआ जब उसने मुझे कार्ड दे दिए।
हम्म।
मैं न्यू कॉलोनी पुलिस स्टेशन पहुंची तो न्यू कॉलोनी पुलिस स्टेशन वालों ने बहुत लाइटली ली चीज़ को, सुना और एकदम से नॉर्मल बिहेवियर में उन्होंने मेरे को बोला कि ओहो ये तो हमारे यहाँ का है ही नहीं, ये तो आप एक काम करो चौदह सेक्टर में जाकर वो करो।
हम्म।
मैंने उन्होंने बोला और नंबर ले जाओ, अगर वो नहीं लेते रिपोर्ट आपकी तो हम मेरी बात करा देना।
हम्म। सेक्टर चौदह पुलिस स्टेशन में पहुंची, तब आपने क्या कुछ पुलिस कर्मियों से गुहार लगाई थी, इंसाफ की गुहार लगाई थी?
तो हम चौदह सेक्टर पुलिस स्टेशन पहुंचे। चौदह सेक्टर पुलिस स्टेशन पहुंचने के बाद वहां पे सिर्फ दो कांस्टेबल बैठे हुए थे।
हम्म।
वो हमने उनको ऐसे पूरी स्टोरी बताई।
हम्म।
उसने अपने सीनियर को फ़ोन किया जो रात की ड्यूटी पे था।
हम्म।
सीनियर को फ़ोन करने के बाद उसने बोला कि ऐसे ऐसे बात हो गई है जी।
हम्म।
तो सीनियर ने मेरे से बात करी और उसने मेरे को बोला आप एक काम करो, एप्लीकेशन लिख कर जाओ, इन्वेस्टिगेशन तो सुबह दस बजे ही होगी। अब उसके बाद तो हम कुछ नहीं कर सकते, आधी रात हो रही है, आधी रात में कहाँ से इस लड़की को ढूंढ कर लेकर आएंगे, ये चीज़ बोली गई थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
और हमने जब उस पर चीखा कि इतनी मतलब तुम बारह बजे कोई बारह बजे आप मुझे एप्लीकेशन लिखने के लिए बोल रहे हो, सुबह दस बजे के।
आपके साथ कौन कौन था? आप अकेले थे, आपके और परिजन भी थे?
मेरी मम मतलब मेरी मम्मी थी मेरे साथ।
हम्म।
तो उन्होंने जब हम सबने चीखा उनके ऊपर, तो चीखने के बाद जब ये सारी बातें आई निकल कर, तब उन्होंने मतलब उन्होंने बोला कि ठीक है आप एक काम करो, आप ना उसके होटल पर आ जाओ वापस से, हम वहीं पर ही इन्वेस्टिगेशन करते हैं।
हम्म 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 हम्म
तो मैंने उसके बाद भी वो बार बार यही चीज़ बोल रहे थे। जब मैंने उनको रिक्वेस्ट करा कि प्लीज़ मेरे पास उसकी लास्ट लोकेशन है, आप एक बार वहीं चलकर मेरे साथ चेक करवा दो, तो भी उन्होंने बोला कि आप सुबह दस बजे ही आना, आप एप्लीकेशन लिख दो कैसी दिखती है, क्या हुलिया है, देखेंगे तो हम दस बजे ही।
हम्म। फिर से होटल पहुंचे आप।
फिर हम होटल पहुंचे, होटल में पुलिस खड़ी थी वहाँ पे। पुलिस ने मेरी अ, माता को बोला कि अ, ऐसे कैसे हो सकता है जब न्यू कॉलोनी का है यहाँ पे कैसे है। तो फिर मेरी मम्मी ने कॉल करा उसके जो रात की ड्यूटी पे था, उसने उसको रात में डांटा भी है कि भाई जब तेरे यहाँ का है तो तूने हमारे यहाँ कैसे भेज दिया, ये अपने यहाँ पे ही देखता, तू तो हमारे यहाँ के केस बढ़ाए जा रहा है।
हम्म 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 हम्म
तो उनके बाद भी जब हमने बोला कि आप प्लीज़ हमारी हेल्प करो, ढूंढो, अब जिसका है वो तो आप बाद में देखना, प्लस अभी तो हेल्प करो क्योंकि पुलिस यहाँ है। तो उन्होंने हमें सेटिस्फैक्शन देने के लिए कहा कि चलो हम कमरे चेक कराते हैं।
हम्म
उन्होंने पहले 114 कमरा देखा, वो भी उन्होंने बहुत लाइटली देखा।
हम्म हम्म
उसके बाद फिर वो आगे कमरे पे गए, 111 की उनके पास चाबी नहीं थी, जो खुला ही नहीं था।
हम्म
उसके आगे कमरा देखा जिसमें गेस्ट थे, उन्होंने खोला खंगाला।
हम्म
फिर वो आगे एक कमरे में गए जहाँ पे वो भी लॉक था।
हम्म नहीं 114 नंबर कमरे में क्या अभिजीत मौजूद था? डीसीपी क्राइम का कहना है कि हमेशा उसी के नाम से बुकड रहता था कमरा।
114 में अभी पहले तो जब हम नीचे पहुंचे रिसेप्शन पे तो उस बंदे ने बोला, जो रिसेप्शन पे अनूप था, उसने बोला कि वो दिल्ली चला गया।
हम्म
तो हम उस पर चीखे दिल्ली कैसे चला गया, अभी तो हम 10 मिनट में मिले हैं। तो वो कह रहा है कि अभी अभी निकला है। तो हमने कहा ठीक है।
हम्म हम्म
उन्होंने कहा कि हम उसे पकड़ लेंगे जैसे होगा। तो जब हम ऊपर 114 में पहुंचे तो अभिजीत बहुत छोटी सी जगह पर बैठा लेटा हुआ था, बिल्कुल ऐसे जैसे जिसको ठंड लगती है ऐसे पोस्चर में, और उसने एक ब्लू कलर का ब्लैंकेट डाल रखा था जिस पे दिव्या का खून था।
हम्म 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 हम्म
उसके बाद वहीं से ही उसको मतलब उसको कुछ बोला नहीं गया, पुलिस ने उसे कुछ नहीं बोला, वो बस कमरे चेक करने लग गई।
हम्म
वहीं पर ही दिव्या का ब्लेजर था, वहीं पे ही उसके जूते थे, वहीं पे ही सब कुछ था।
हम्म। ब्लेजर किसने बरामद किया? गुड़गांव पुलिस ने बरामद किया कि आपने, आपको दिखाई दिया ब्लेजर?
मैंने ब्लेजर देखा था गुड़गांव पुलिस, मैंने ही उसके जूते देखे थे, मैंने ही उसकी अंगूठी देखी थी। जितना सामान बरामद हुआ है वो सब मैंने खुद अपने हाथों से बरामद किया था, गुड़गांव पुलिस ने कुछ नहीं देखा था।
अच्छा, एक सवाल ये भी था कि 114 नंबर को इन्होंने चेक किया, जब 111 नंबर को खोला तो चूंकि आप मौके पर थी, 111 नंबर का क्या कुछ मंजर था?
जब 111 नंबर, पहले तो पुलिस ने उसको इग्नोर कर दिया। उसके बाद पुलिस के पास एक फ़ोन आया जिसके बाद वो बार बार बोलने लगा कि 111 खोल, 111 खोल, तो 111 की चाबी नहीं थी।
हम्म
111 की चाबी नहीं थी तो उन्होंने पत्थर मार के उसको तोड़ दिया। जब 111 नंबर कमरा खोला तो बेड के ऊपर पैंटी लाइनर्स पड़े हुए थे बहुत सारे, और खून से भरे हुए पैड पड़े हुए थे, और एक प्लेट रखी हुई थी जिसके ऊपर जो चिकन खा रखा था, जिस जैसे बंदे प्रेजेंट हुआ।
हम्म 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 हम्म
एक टेबल थी, टेबल के नीचे ब्लैक कलर का पैड का पैकेट पड़ा हुआ था जिसमें से आधे पैड यूज थे जिन पे ब्लड लगा हुआ था।
हम्म
उसके और पूरा फर्श गीला था, बाथरूम गीला था, पर्दे के ऊपर भी खून लगा हुआ था।
हम्म। तब तक वही चार पुलिसकर्मी ही उस पूरे के पूरे कंपाउंड को चेक कर रहे थे, होटल को चेक कर रहे थे।
हाँ जी। उस
क्या गुड़गांव पुलिस का कोई आला अधिकारी मौके पर नहीं पहुंचा था उस वक्त तक?
कोई भी नहीं था। उसके बाद भी वो लोग बहुत लाइटली ले रहे थे कि चलो कुछ नहीं होता, ये तो ऐसे ही पड़ा होगा या कुछ होगा।
हम्म।
उसके बाद जब अ, हम सारे मिलकर नीचे जाने लगे, एक अभिजीत के होटल में एक नीचे बेसमेंट है, वहाँ जाने लगे तो मेरा जूता दिव्या के खून पे चिपका।
हम्म। हम्म।
तो क्योंकि अंधेरा था बहुत ज़्यादा वहाँ पे, पुलिसकर्मियों ने लाइट तक नहीं जलवाई थी।
हम्म। हम्म।
तो जब नीचे जाने लगे तो जूता जब मेरा चिपका वहाँ पे तो मैंने फ्लैश ऑन करी, फ्लैश ऑन करी, नीचे देखा तो खून था।
हम्म। हम्म।
फिर सीढ़ियों को चेक करा तो सारा खून था वहाँ पे। फिर सीसीटीवी ने तो क्लियर कर ही दिया क्योंकि दिव्या जो थी अभिजीत के हाथ से छूट गई थी जब बॉडी नीचे लेके जा रहे थे, तो वही खून नीचे सारा लगा था।
हम्म। अच्छा, मैं बहुत कड़वा सवाल पूछने जा रहा हूं कि डीसीपी क्राइम से जब हमने सवाल पूछा कि रिलेशन क्या था, अभिजीत से कैसे मिली divya pahuja, तो उन्होंने कहा था कि वो लिव इन रिलेशनशिप में थे या रिलेशनशिप में थे। क्या कुछ ये आरोप हैं, क्या कुछ रिलेशनशिप में थे, कितने महीने से जानते थे, अभिजीत से कैसे पहचान हुई, इसके बारे में क्या कुछ पता है आपको?
अ, वो रिलेशनशिप में नहीं थी। इकतीस तारीख को मैं और वो साथ में ही थे जब अभिजीत का फ़ोन आया।
इकतीस दिसंबर को।
हाँ जी।
हम्म।
तो अभिजीत ने खुद दिव्या को फ़ोन करके बुलाया था। उसको जो था वो कुछ सामान हैंड ओवर करना था, तो उसने फ़ोन करा और बोला कि आप एक तारीख को आना और हमें से सामान ले जाना।
हम्म। हम्म।
मैं और दिव्या एक तारीख को साथ ही निकले थे। मैंने ही उसको हुड्डा छोड़ा था दो बजे के अराउंड।
कितने बजे? अच्छा।
मैंने उसको हुड्डा छोड़ा था, जिसमें जिसके बीच फिर अभिजीत का फ़ोन आया था और हुड्डा सिटी सेंटर, और जिसके बीच में फिर अभिजीत का फ़ोन आया था।
हुड्डा सिटी सेंटर।
और अभिजीत ने उसको, जब दिव्या ने उसको ये बोला कि मैं निकल गई हूँ घर से और मैं पहुँच जाऊँगी, आप मुझे आईएनए से पिक कर लेना, तो अभिजीत ने, अभिजीत को उसने ये तक बात बोली है, तो उसने उसको आईएनए से भी पिक करा होगा, जो हमें लग रहा है।
हम्म। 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 अच्छा, पाँच दिन बीत गए हैं, गुड़गांव पुलिस ने एक फ़ोन जो आपने उसको बरामद किया था, क्या ऐसी कुछ अश्लील फिल्म्स थी, वीडियो बनाए हुए थे दिव्या, जैसा कि पुलिस कह रही है, जैसा कि हत्यारोपी ने शुरुआती पूछताछ में दावा किया है कि उसकी कुछ न्यूड पिक्चर्स दिव्या के पास थी जिनके बिहाफ पे वो ब्लैकमेल कर रहे थे, ये जो आरोप उनकी तरफ से लगाए गए हैं, क्या कुछ कहेंगे इसको लेकर आप?
अ, दिव्या ऐसी लड़की थी नहीं, वो मेरे पास उसके फ़ोन के पासवर्ड रहते थे और मैंने, मेरे पास हमेशा उसका फ़ोन का एक्सेस रहता था।
हम्म। हम्म। हम्म।
उस फ़ोन के अंदर कुछ ऐसा नहीं था, वो कभी वो किसी की नॉर्मल फ़ोटो नहीं रखेगी, उसकी अश्लील फ़ोटो तो। और वैसे भी पुलिस क्लियर कर चुकी है कि जब फ़ोन उन्होंने ओपन करा तो फ़ोन ओपन करने के बाद उन्हें ऐसा कुछ नहीं मिला।
हम्म।
अभिजीत की एक सिंगल फ़ोटो तक नहीं मिली, अश्लील तो बहुत दूर की बात है।
नहीं, ये पुलिस ने आपको बताया कि फोन में से कुछ नहीं बरामद हुआ?
ये मैंने न्यूज़ में देखा था, तो न्यूज़ वालों को पुलिस ने ही बताया होगा।
हम्म।
और जितना
एक फोन और था जिसका जिक्र चल रहा था, आईफोन था, वो आईफोन कहाँ है?
आई आईफोन, वो आईफोन अब तक उन्होंने ढूंढा नहीं है। मैं बार बार मैं डीसीपी से मिली थी, मैंने बार बार यही सेम चीज़ उनको बार बार बोली है, आप आईफोन ढूंढो आपको सच मिल जाएगा, क्योंकि आईफोन में ही जो था वो वही आईफोन यूज़ करती थी और आईफोन में ही उसकी चीज़ें मिल जाएंगी, क्योंकि जो भी कॉल लोग है वो आईफोन से ही बरामद होंगे कि जिसने कॉल करा जिसने कॉल नहीं करा वो उसी में पता चला था।
हम्म। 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 हम्म।
अभिजीत ही अक्सर दिव्या को फ़ोन करता था और अपनी बीवी से तलाक हो रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, उसका बोलता था, क्योंकि मैं और दिव्या सेम रूम शेयर करते हैं, तो हमें इस उससे ही मेरे को
हम्म। एक आरोप और लगाया डीसीपी क्राइम ने कि बिंदर गुज्जर से बात कराई थी अभिजीत की दिव्या ने, क्या कुछ इसमें सच्चाई है? क्या कुछ बिंदर गुज्जर के साथ क्या कुछ कांटेक्ट था?
क्योंकि ये केस चल रहा है वो सबको पता ही है, तो बिंदर गुज्जर ने एक बार जो है वो उसको अपने कुछ वकील के पैसे वैसे कुछ देना होगा, मुझे नहीं पता, उसके लिए एक बार उसने बस दिव्या को बोला था बात कराने के लिए, लेकिन उसके आगे क्या बात हुई क्या से बात नहीं हुई वो नहीं पता, क्योंकि वो बिंदर गुज्जर ने और उसी ने ही बात करी थी।
हम्म। हम्म।
उस
पांच दिन बीत गए हैं, डेड बॉडी नहीं मिली है, क्या कुछ मांग करना चाहेंगे आप?
मुझे बस इतना ही है कि पुलिस ने शुरू में ही वैसे भी इन्वेस्टिगेशन में बहुत ढीले कर दिया था।
हम्म।
जब उसने आरोपी को जो है दो बजे करीब पकड़ लिया था तो उसी टाइम, हाँ जी, तो उसी टाइम ही गाड़ी का जो नंबर है वो ले सकते थे।
रात को दो बजे, दो, दो जनवरी को। हाँ।
सुबह पाँच बजे का इंतज़ार करा उन्होंने कि गाड़ी का नंबर जो है वो आरोपी से ही लिया जाए, और पुलिस ने उसको पाँच दिन की रिमांड पर भी लिया है, लेकिन उसके ऊपर कुछ टॉर्चर नहीं हो रहा है, कुछ भी नहीं।
हम्म। हम्म। अच्छा, पुलिस पुलिस ये कह रही थी मीडिया के सवालों के जवाब में कि उन्होंने जैसे ही मर्डर की सूचना मिली, इन्वेस्टिगेशन शुरू की, तो रात को ही क्राइम ब्रांच को मूव ऑन किया था बलराज गिल के पीछे, जो कि बीएमडब्ल्यू गाड़ी में divya pahuja के शव को लेकर फरार हुआ था।
वो झूठ बोल रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं हुआ है। सुबह आठ नौ बजे तक भी क्राइम ब्रांच को ये नहीं सौंपा गया था।
हम्म।
दस बजे जब मैंने एफआईआर दी है तब जाके ये जो चीज़ है वो क्राइम ब्रांच को सौंपी गई है और क्राइम ब्रांच के लोग हमसे मिले हैं।
हम्म।
और अगर वो पीछे निकाले भी गए होंगे, जो भी किया होगा, तो वो शायद सुबह जब पाँच बजे गाड़ी का उनको नंबर मिला, जब जो अभिजीत ने उनको खुद से दिया था, तब उन्होंने निकाल दी हो, तो उसका कुछ आइडिया नहीं है।
हम्म। हम्म।
लेकिन पुलिस हमें अभी भी यही कहती है कि फ़ोन करने की ज़रूरत नहीं, हमारी इन्वेस्टिगेशन जो है वो वो
अच्छा, अब आपको अब जब फोन कर रहे हैं आप बार बार कि कब मिलेगा शव, क्या कुछ इन्वेस्टिगेशन में हुआ, तो गुड़गांव पुलिस का क्या कुछ रवैया है आपके प्रति?
गुड़गांव पुलिस बस यही बोलती है कि ढूंढ रहे हैं, कर रहे हैं, ढूंढ रहे हैं, कर रहे हैं, कुछ मतलब अब मिल जाएगी, हो जाएगा।
हम्म।
और बीच में जो जितने भी सीनियर हैं वो तो मेरे को ये तक भी बोल देते हैं कि फ़ोन करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारी इन्वेस्टिगेशन में बीच में जो है वो प्रॉब्लम होगी, दिक्कत आएंगी, आप बार बार फ़ोन करोगे तो, इसलिए जब कुछ भी मिलेगा तो मैं तभी बताऊँगा, इससे पहले आप मुझे फ़ोन ना करें।
हम्म। हम्म। तो एक तरफ डीजीपी हरियाणा जहां कहते हैं कि महिला सुरक्षा को लेकर बेहद संवेदनशीलता बरती जाए, तो वहीं दूसरी तरफ divya pahuja की हत्या के बाद जिस तरह की संवेदनशीलता गुरुग्राम पुलिस को दिखानी चाहिए थी, मसलन ये न्यू कॉलोनी पुलिस स्टेशन में पहुंचे, बलदेव नगर इलाके में रहते हैं, इनका इलाका न्यू कॉलोनी पुलिस स्टेशन लगता है, तो वहां पर जाने के बाद न्यू कॉलोनी पुलिस स्टेशन द्वारा कहा गया कि सेक्टर चौदह चाहिए। सेक्टर चौदह पुलिस स्टेशन इनको ये जब ये वहां पे पहुंचे पुलिस थाने में, तो वहां पे ये कहा गया कि ये एप्लीकेशन लिख जाइए, सुबह दस बजे के बाद इन्वेस्टिगेशन शुरू करेंगे। तो काफी गंभीर आरोप जरूर हैं। हालांकि पांच दिन के बाद भी गुड़गांव पुलिस divya pahuja के शव को बरामद नहीं कर सकी है।
बीएमडब्ल्यू गाड़ी को जरूर पटियाला, पंजाब के पटियाला से के बस, बस अड्डे से बरामद किया गया, लेकिन अब गुरुग्राम पुलिस के लिए चुनौती जरूर है divya pahuja के शव को बरामद करना, divya pahuja के उस आईफोन को बरामद करना। हालांकि अब परिवार की तरफ से यह भी कहा जा रहा है कि जो एक फोन divya pahuja का गुड़गांव पुलिस को हैंडओवर किया गया है, उस फोन के अंदर न तो अभिजीत की कोई अश्लील फोटो थी, न ही वीडियो, यानी ये आरोप बेबुनियाद जरूर साबित हो रहे हैं।